क्लास अब हम अपना नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं जो है classification of animals to non-co-data क्लास नया टॉपिक शुरू करने से पहले हम एक recall टेस्ट करते हैं यहां आपकी स्क्रीन पे तीन questions हैं इन्हें आप पढ़िए with options और आपको जो लगता है correct option है आप अपनी copy में no down करें हम यहां पर वीडियो को थोड़ी दर के लिए pause करेंगे नाव क्लास और दो questions हैं इन्हें भी पढ़िए और इनके options को पढ़िए आपको जो लगता है correct option है आप अपनी copy में no down करेंगे यहां भी हम वीडियो को कुछ देर के लिए pause करेंगे नाव क्लास answers देखते हैं answers है A, first का, second का A, third का B, fourth का B, fifth का C क्लास अब हम अपना file हम आनलिडा शुरू करते हैं यही हमारा next sub-topic है तो क्लास आनलिडा का example है earthworm, earthworm से हम शुरू करते हैं इनके characteristic features हम आगे देखेंगे तो जितने भी आनलिड्स हैं, या तो वो terrestrial होते हैं या aquatic free living होते हैं और कुछ जो हैं वो parasitic भी होते हैं उसके लावा इन में present होता है organ system level of organization इनकी symmetry bilateral होती है और ये triploblastik यानि इन में तीन germinal layers present होती है क्लास, previously हम लोगों ने सीखा था about roundworms यानि आस्केलल मिन्थीज के बारे में जिसमें present होती है pseudo-celomate यानि false cavity लेकिन क्लास, आनलिड्स में present होती है true cavity जिसको अब हम क्या कहेंगे celomate animals नाव क्लास, जो आनलिड्स होते हैं उनकी body जो है वो segmented होती है उनकी body surface पे distinctly marked segments होते हैं जिनने हम metamere कहते हैं नाव क्लास ये जो segmented body होती है इन में muscle contraction होता है जैसा कि हम यहाँ पर देख सकते हैं इस जगे होगा circular muscle contraction और इधर आप देख सकते हो इधर होगा longitudinal muscle contraction जो की आनलिड्स को मदद करते हैं move करने में, locomotion करने में aquatic analytes में होते हैं parapodia जो की मदद करते हैं उनको swimming के लिए और analytes के पास होता है closed circulatory system इसके बाद इनके पास present होता है neural system जिसमें paired ganglia होते हैं जैसा कि हम यहाँ पर देख सकते हैं paired cerebral ganglion है और present है nerve caught साथी साथ present है lateral nerve Now class examples है अनलिडा के nearest, leech, earthworm तो अगर हम leech और earthworm की बात करें तो इनके sexes separate नहीं होते हैं यानि यह monoseous यानि हर्मफ्रोडाइट है लेकिन अगर हम neris की बात करेंगे तो यहाँ पर sexes जो हैं वो separate होते हैं यानि यह diaceous हैं तो class अगर हम इनके reproduction की बात करें तो analytes जो हैं वो reproduce करते हैं through sexual reproduction करेंगे हैं जो्रेथ सब्सक्तितव में यह जडसे जडसे की बात की बात की जो हैंगे चाहँ में वो बात की बात की छीज़ा हैं